तो जैसे ही काम वाली उस आईने के पास पहुंचती है, उसे उस आईने में अपना ही अक्स नजर आता है। वह थोड़ी देर अपने अक्स को देखती है, लेकिन उसे उस अक्स में थोड़ा बहुत अंतर नजर आता है, जिसे देखकर वह बहुत हैरान हो जाती है। वह आईने के सामने एकदम नॉर्मल होकर खड़ी होती है, लेकिन आईने के अंदर आने वाला अक्स उसको मुंह बनाकर चढ़ाने लगता है, जिसे देखकर वह थोड़ा सा हैरान हो जाती है। इतने में ही उसकी मालकिन नहाकर बाहर निकल आती है और अपनी नौकरानी को आवाज लगाती है, लेकिन उसकी नौकरानी उस अक्स को देखते ही ऐसे खो जाती है जैसे मानो उस आईने ने उसे पकड़ लिया हो। थोड़ी देर बाद अपनी मालकिन की आवाज को जब नौकरानी सुनती है तो तुरंत उसकी नींद टूट जाती है और जल्दी से भागती हुई नीचे मकान मालकिन के पास आती है। यहाँ तक सब कुछ नॉर्मल रहता है। उसी दिन शाम को बच्चे भी आ जाते हैं और पति भी आ जाता है। इतने में दोबारा से नौकरानी काम करने आती है कि उसे उस आईने से फिर से वही आवाज सुनाई पड़ती है, लेकिन इस बार वह बहुत डर जाती है और ऊपर नहीं जाती है। वह अपनी मालकिन को बताना चाहती है कि इससे आईने में कुछ तो गड़बड़ है, परंतु सबके सामने वह बता नहीं पाती है, इसलिए अपने आप ही दोबारा से यह निश्चय करके उस आईने के सामने चली जाती है। लेकिन इस बार जैसे ही वे आईने के सामने खड़ी होती है, आईने वाला अक्स एक चाकू उठाता है और अपने गर्दन पर चलाने लगता है। इधर असली वाली नौकरानी भी बिल्कुल वैसा ही करती है जैसा आईने के अंदर वाला अक्स करती है और वह चाकू अपनी गर्दन पर चलाने लगती है, जिससे वही के वही उसकी मौत हो जाती है। दोस्तों, इस कहानी का अगला भाग बहुत जल्द आएगा। आप लोग एक बार डिस्क्रिप्शन चेक कर ले। अगर मैंने इसका दूसरा भाग डाल दिया होगा तो डिस्क्रिप्शन बॉक्स पर उसका लिंक डाल दूंगा। और आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें ताकि इसी तरह की कहानी का आनंद आप उठाते रहे।